नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में 60 फीसदी से अधिक छात्रों की उपस्थिति वाले स्कूलों की बढ़ी संख्या। Bihar में नए खेल विभाग को राज्यपाल की मंजूरी। Rajgir में राजकीय Makar Mela की तैयारी शुरू। Chhapra होकर गुजरने वाली सैकड़ों ट्रेनों का परिचालन रहेगा बाधित। अर्जुन अवार्ड को लेकर Mohammed Shami का रिएक्शन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में 60 फीसदी से अधिक छात्रों की उपस्थिति वाले स्कूलों की बढ़ी संख्या। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा राज्य के स्कूलों में शिक्षा की स्थिति में सुधार लाने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं, अब उसका असर न केवल शिक्षकों पर पड़ रहा बल्कि विद्यार्थियों पर भी देखने को मिल रहा है। बता दें कि अब स्कूलों में शिक्षकों की उपस्थिति के साथ साथ विद्यार्थियों की उपस्थिति में भी काफी सुधार आया है। तीन जनवरी 2024 के निरीक्षण रिपोर्ट के अनुसार स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति की संख्या सड़सठ दशमलव छह शून्य प्रतिशत रही है, जबकि एक जुलाई 2023 के निरीक्षण रिपोर्ट में यह संख्या चौंतीस दशमलव एक नौ प्रतिशत रही थी। ऐसे में इन पांच महीनों में बच्चों की उपस्थिति स्कूलों में दोगुनी हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के तिरालीस हजार चार सौ सत्रह स्कूलों में दिसंबर माह में निरीक्षण किया गया है। Arwal में ट्रक पर लोड 207 कार्टन विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा भारी मात्रा में शराब बरामद किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला Bihar के Arwal के मेहंदिया थाना अंतर्गत एक सौ उनतालीस मुख्य सड़क पर राजकीय स्कूल के पास का है, जहां उत्पाद विभाग Arwal की टीम के द्वारा वाहन चेकिंग के दौरान औरंगाबाद से पटना जा रही एक ट्रक से कुल दो सौ सात कार्टून में चार हजार नौ सौ चौवालीस बोतल में एक हजार आठ सौ पचास दशमलव सात छह लीटर इंपीरियल ब्लू ब्रांड की विदेशी शराब बरामद की गई है और साथ ही इस दौरान ट्रक चालक को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान गुड्डू कुमार के रूप में की गई है, जो औरंगाबाद का रहने वाला है। बता दें कि फिलहाल इस मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। Bihar में नए खेल विभाग को राज्यपाल की मंजूरी। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में Bihar में खेल विभाग के गठन को लेकर मुहर लगा दी गई थी। वहीं अब प्रस्ताव पर Bihar राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा भी मुहर लगा दी गई है। ऐसे में अब इसको लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय की ओर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मेडल लाओ नौकरी पाओ योजना के तहत बीते छह जनवरी को ही उत्कृष्ट खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र वितरण करने के दौरान ऐलान कर दिया गया था कि जल्द ही Bihar में खेल के लिए अलग से खेल विभाग का गठन किया जाएगा। ऐसे में अब इस प्रस्ताव पर मंजूरी मिलने के बाद इस विभाग के तहत खेल कूद के विकास से संबंधित कार्य Bihar राज्य खेल प्राधिकरण पदाधिकारियों और कर्मियों के लिए गठित खेल से संबंधित संस्थाएं समेत अन्य कार्य किए जाएंगे।
mastermind समेत चार साइबर ठग को पुलिस ने किया गिरफ्तार। Bihar में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए साइबर पुलिस के द्वारा भी कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं। बता दें कि इसी कड़ी में साइबर पुलिस के द्वारा Bihar की राजधानी पटना के गांधी मैदान इलाके से एक साइबर अपराधी की गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान राजीव कुमार के रूप में की गई है। वहीं इस दौरान पुलिस के द्वारा राजीव के पास से आठ एटीएम कार्ड, तीन मोबाइल फोन, राउटर, छह पासबुक और करीब पचास हजार कैश बरामद किए गए। वहीं राजीव को निशानदेही पर पुलिस के द्वारा तीन और साइबर अपराधियों की रुकनपुरा से गिरफ्तारी की गई है। फिलहाल पुलिस के द्वारा इन ठगों से पूछताछ की जा रही है। इन सब के अलावा पुलिस के सामने कई अन्य ठगों के नाम सामने आए हैं, जिसे पुलिस ढूंढने की कोशिश कर रही है। इन सभी के द्वारा बापू सभागार और ज्ञान भवन की फर्जी वेबसाइट बनाकर ठगी का काम किया जा रहा था। Rajgir में राजकीय Makar Mela की तैयारी शुरू। Bihar के Rajgir में Makar Mela की तैयारियों की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि यह Makar Mela 14 जनवरी 2024 से लगने वाला है, जो कि आठ दिनों तक लगा रहेगा। ऐसे में इस मेला को लेकर सैरात स्थित यूथ हॉस्टल परिसर में मुख्य सांस्कृतिक पंडाल सह मंच का निर्माण कार्य तेजी से किया जा रहा है। इसके अलावा परिसर पशु मेला, कृषि मेला सहित गर्मा श्री और विभिन्न विभागों के स्टॉल भी इस मेले में लगाए जाएंगे। बता दें कि Makar मेले के अवसर पर कृषि उत्पाद प्रदर्शनी, दुधारू पशु प्रदर्शनी, खेल प्रतियोगिता में cricket, volleyball, football, kabaddi, hockey एवं रंगोली प्रतियोगिता शामिल है। सनातन धर्म में सूर्य के दक्षिणायन से उत्तरायण की ओर अग्रसर काल में मकर संक्रांति मेला के दौरान Rajgir के विभिन्न शीतल व गर्म जल कुंडों में स्नान के पुण्य का लाभ सैकड़ों बार नर्मदा, गंगा सागर या त्रिवेणी स्नान के बराबर माना गया है। Darbhanga के पांच शिक्षकों के फर्जी सर्टिफिकेट, notice हुआ जारी। Bihar के Darbhanga जिले के पांच शिक्षकों द्वारा शिक्षा विभाग को दिए गए सर्टिफिकेट को इनके विश्वविद्यालय की ओर से फर्जी बता दिया गया है। ऐसे में अब मिली जानकारी के अनुसार इन पांचों शिक्षकों के खिलाफ सो कॉज notice जारी किया गया है और साथ ही तीन दिनों के भीतर इनसे स्पष्टीकरण की मांग की गई है, जिसके बाद अगर इन शिक्षकों के द्वारा संतोषजनक स्पष्टीकरण नहीं दिया जाता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए इन्हें बर्खास्त किया जा सकता है। इस संबंध में जिला शिक्षा प्रोग्राम पदाधिकारी के द्वारा पत्र जारी कर दिया गया है। बता दें कि इन सभी शिक्षकों को उत्तर प्रदेश के एक यूनिवर्सिटी के द्वारा सर्टिफिकेट उपलब्ध करवाया गया था। वहीं इन पांचों शिक्षकों की पहचान इंद्रजीत कुमार सदर, प्रीति कुमारी हरिजन, रिंकी कुमारी और विमल कुमार चौधरी के रूप में की गई है। Patna Aiims के drone में 200 किलोमीटर के दायरे तक दवाएं भेजने की है क्षमता। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए drone प्रोजेक्ट में शामिल Patna Aiims के drone में 200 किलोमीटर के दायरे तक दवाएं भेजने की क्षमता है। बता दें कि इस drone की मदद से Patna Aiims के द्वारा आपदा जैसे स्थिति में फंसे हुए लोगों तक दवाएं व जरूरत की चीजें उपलब्ध कराई जाएंगे। इस drone को लेकर जो जानकारी सामने आई है उसके अनुसार यह drone सौ से एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा की उड़ान भरकर करीब दो सौ किलोमीटर की दूरी को कवरेज कर सकती है। इस बारे में एम्स के निदेशक डॉक्टर जी के पाल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार एम्स के बाहर drone के ट्रायल की तैयारी शुरू की जाएगी और अगर जरूरत पड़ी तो पास के जिला अस्पताल, मेडिकल कॉलेजों, अस्पतालों से भी मदद ली जाएगी। तय जगह पर drone पैड बनाए जाएंगे जहां आसानी से drone उड़ान भर सकता है और उतर सकता है।
Chhapra होकर गुजरने वाली सैकड़ों ट्रेनों का परिचालन रहेगा बाधित। रेलवे ने कई ट्रेनों का मार्ग परिवर्तन समेत अन्य परिवर्तन किए हैं। दरअसल रेल प्रशासन द्वारा यात्री सुविधा में उन्नयन एवं परिचालनिक सुगमता हेतु Chhapra जंक्शन का yard remodelling, Chhapra junction Gautam Sthan के मध्य 9 किलोमीटर तक का दोहरीकरण एवं विद्युतीकरण कार्य तथा Chhapra Chhapra कचहरी के मध्य तीसरी लाइन का निर्माण कार्य किया जा रहा है। ऐसे में उन्नयन कार्य के बाद Chhapra जंक्शन पर यात्रियों के लिए तीन नए प्लेटफॉर्म होंगे। वहीं इन तीन नए प्लेटफॉर्म को मिलाकर Chhapra जंक्शन पर कुल आठ प्लेटफॉर्म उपलब्ध हो जाएंगे, जिससे और अधिक यात्री गाड़ियों का संचालन करना संभव हो जाएगा। Chhapra जंक्शन का गुड्स यार्ड जो अब तक नॉन इंटरलॉक था और गाड़ियों को मैनुअली संचालित किया जाता था, वह इंटरलॉक हो जाएगा। नौकरी के बदले जमीन मामले में Lalu Yadav की बढ़ी मुश्किलें। जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर आज प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में आरोप पत्र दाखिल किया गया है, जिसमें Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी सहित मीसा भारती, हेमा यादव, हृदयानंद चौधरी और अमित कात्याल के नामों का उल्लेख किया गया है। और इसके साथ ही इस चार्जशीट में दो कंपनियों को भी आरोपी बनाया गया है। ऐसे में अब राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा प्रवर्तन निदेशालय को आरोप पत्र और दस्तावेजों की ई प्रति दाखिल करने का निर्देश दिया गया है और मामले को सोलह जनवरी 2024 को संज्ञान के लिए सूचीबद्ध किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा कुल सात लोगों को आरोपी बनाया गया है। वहीं पहले से ही इस मामले पर जांच एजेंसी के द्वारा Lalu प्रसाद यादव समेत सत्रह लोगों के खिलाफ जांच की जा रही है। राम मंदिर के मुद्दे पर सुशील मोदी ने आरजेडी को दिया चैलेंज। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सह राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा राम मंदिर के मुद्दे पर आरजेडी को चैलेंज दिया गया है। उन्होंने कहा कि अगर आरजेडी के विधायक और मंत्री राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव के इशारे पर राम मंदिर, देवी सरस्वती और रामचरितमानस पर इस तरह की टिप्पणी कर रहे हैं तो पार्टी हिम्मत दिखाते हुए सीधे ये घोषणा कर दे कि उन्हें मंदिर जाने वाले हिंदुओं का वोट नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर शिक्षा मंत्री मंदिर को गुलामी और शोषण का प्रतीक मानते हैं तो वो ऐसी पार्टी की गुलामी क्यों कर रहे हैं जिसके अध्यक्ष परिवार के साथ तिरुपति मंदिर जाते हैं तो कभी थावे मंदिर की पूजा करते हैं। जिस शिक्षा मंत्री को उनके विभागीय अवर मुख्य सचिव के द्वारा औकात दिखा दी गई हो, कार्यालय आना बंद करा दिया गया हो, वे समाज में वैमनस्य बढ़ाने वाले भाषण देकर क्रांतिकारी बनने का प्रयास कर रहे हैं। चूड़ा दही भोज पर वशिष्ठ नारायण सिंह का बयान। मकर संक्रांति के अवसर पर जेडीयू के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद वशिष्ठ नारायण सिंह के आवास पर आयोजित सियासी चूड़ा दही भोज की खूब चर्चा होती है, लेकिन कोरोना काल से बड़े स्तर पर इसका आयोजन नहीं हो रहा है। वहीं वर्ष 2024 में इस भोज का आयोजन होगा कि नहीं, इस पर वशिष्ठ नारायण सिंह के द्वारा अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि साथियों का आग्रह है कि बड़े स्तर पर नहीं तो छोटे स्तर पर ही चूड़ा दही भोज का आयोजन किया जाए, लेकिन स्वास्थ्य कारणों की वजह से अब तक इस पर कोई फैसला नहीं लिया गया है, लेकिन जल्द ही इस पर कोई निर्णय लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वशिष्ठ नारायण सिंह के द्वारा पिछले 22 सालों से अपने आवास पर चूड़ा दही भोज का आयोजन किया जा रहा है, लेकिन इस बार स्वास्थ्य को लेकर कोई निर्णय नहीं लिया गया है।
Bihar के शिक्षा मंत्री के खिलाफ कोतवाली थाने में शिकायत दर्ज। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा रोहतास में राम मंदिर को लेकर कहा गया था कि मंदिर का रास्ता मानसिक गुलामी का होता है और स्कूल का रास्ता प्रकाश दिखाता है। वहीं अब उनके इस बयान से राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है। बता दें कि शिक्षा मंत्री के इस बयान को लेकर हिंदू शिव भवानी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष लव कुमार सिंह रुद्र के द्वारा Bihar की राजधानी पटना के कोतवाली थाने में उनके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई गई है और उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करने को थानाध्यक्ष को आवेदन दिया गया है। उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री के द्वारा विवादित बयान दिया गया है। उन्होंने मंदिर को गुलामी का रास्ता बताकर देश के करोड़ों हिंदुओं की भावना को ठेस पहुंचाने का काम किया है। Lalu तेजस्वी से मिले सीपीआई महासचिव डी राजा। बीते दिन सीपीआई महासचिव डी राजा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे, तो वहीं आज डी राजा दिल्ली के लिए निकलने से पहले राबड़ी आवास पहुंचे, जहां उन्होंने राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव और Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से मुलाकात की। वहीं इस मुलाकात के बाद डी राजा के द्वारा कहा गया कि उनकी दोस्ती पुरानी है और पटना आए थे तो Lalu Yadav से भी मुलाकात करना जरूरी था। उन्होंने कहा कि Lalu प्रसाद और तेजस्वी यादव से बात हुई है कि आने वाले चुनावों में बीजेपी को उखाड़ फेंकने के लिए साथ मिलकर लड़ना है। हमारी पहली प्राथमिकी देश को बचाना है। ऐसे में सभी को बीजेपी के खिलाफ मिलकर लड़ना होगा। इंडिया गठबंधन के बाद उनकी पार्टी लोकसभा चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारेगी। सीट बंटवारे का मुद्दा भी बहुत जल्द ही सुलझेगा और सम्मानजनक हिस्सेदारी मिलेगी, इसका भरोसा है। अर्जुन अवार्ड को लेकर Mohammed Shami का रिएक्शन। वर्ल्ड कप 2023 में अपनी शानदार गेंदबाजी को लेकर Mohammed Shami को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाना है। वहीं इस घोषणा को लेकर एएनआई से बातचीत करते हुए Mohammed Shami के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई। उन्होंने कहा कि यह अवार्ड मेरे लिए सपने जैसा है, जिंदगी निकल जाती है और लोग इस अवार्ड को नहीं जीत पाते हैं। मुझे खुशी है कि इस अवार्ड को पाने के लिए मुझे नॉमिनेट किया गया है। इस अवार्ड को पाना मेरे लिए सपने जैसा है, क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में कई लोगों को इस अवार्ड से सम्मानित होते हुए देखा है। उन्होंने कहा कि इंजरी खेल का हिस्सा है, लेकिन लोगों का प्यार ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम कमबैक करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पांच सात रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, तीन जनवरी 2024 के निरीक्षण रिपोर्ट के अनुसार स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति कितनी प्रतिशत है? ऑप्शन ए सड़सठ दशमलव छह शून्य प्रतिशत, ऑप्शन बी चौंतीस दशमलव एक नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी अड़तालीस दशमलव एक नौ प्रतिशत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सड़सठ दशमलव छह शून्य प्रतिशत। अगला सवाल, आज किशनगंज में डीजल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए पंचानवे दशमलव दो छह रुपए, ऑप्शन बी पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए, ऑप्शन सी पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए, ऑप्शन डी छियानवे दशमलव पांच शून्य रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी छियानवे दशमलव पांच शून्य रुपए। अगला सवाल, अर्जुन अवार्ड किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को दिया जाने वाला है? Option A Mahendra Singh Dhoni, option B Virat Kohli, option C Mohammed Shami, option D Rohit Sharma. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी Mohammed Shami. अगला सवाल, Rajgir में राजकीय Makar Mela की शुरुआत कब से हो रही है? ऑप्शन ए तेरह जनवरी, ऑप्शन बी चौदह जनवरी, ऑप्शन सी पंद्रह जनवरी, ऑप्शन डी सोलह जनवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चौदह जनवरी। अगला सवाल, Darbhanga में कितने शिक्षकों का सर्टिफिकेट फर्जी पाया गया है? ऑप्शन ए छह, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पांच। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शशिकांत नराला, ऋषिकेश शाह, पुरुषोत्तम कुमार झा, मदन कुमार मोहित, गोनर शर्मा, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, बाबूलाल मरांडी, जितेंद्र ठाकुर, रवि कुमार राम, स्वाति गुंजन, रंजीत मिश्रा, मुकेश यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आप कभी Rajgir में लगने वाला राजकीय Makar Mela घूमने गए हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।